जैवातादी और आज का विशे लेते हैं कुंडले का निर्मान कैसे की जाती है यह जानते हैं कि सबसे पहले कुंडले कपका निपादों का कर दोता हैं थैसे पहले जानती हैं इन बातों का ध्यान लखना यह जैसा कि आप जाश्युक्त है जाला यहां जानते हैं हमें पहली वीडियो में घाले सतन जावा इ125 यदिने देखे तो देखी के अंशेकला और विकला के बारे में बताया था दित्लश्य चक्र जो है हमारा ब्रमान का है कि इसे एक चक्र मानते हैं एक गोला मानते हैं तो यह 39 विभाजित करे तो 17 बराव उसका 30ый Weed बरावर एक राशी कि होता है इसी онड़ हमने 12 विभाजित किया है 12 दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा ही राशियां हैं तो बारा जो है एक राशी बराबर तीस अंश के जैसा कि यहां लिखा इसी आप नोड कर लीजी कहीं भी या इसको आप स्क्रिंशोट भी ले सकतें तो तीस राशी तीस अंश यानि की बराबर एक राशी के है और एक अंश के अंदर जो है साठ कला है एक अंश बराबर साठ कला के है और एक कला में को साठ से दिवाइड करें साठ वहां भाग एक कला का वह विकला कहलाता है तो इसे आपने समझ लिया होगा इसके लावा हम यह समय का को भी सम जैसे कि आप जानते है के 24 गंटे जैसे अंग्रेजी समय के 24 गंटे दिन और रात क्यालाता है लेकिन हमारे जोदिष के अनुसार हमारा समय आढ़ा होता है प्राथे सूर्य उद्य से तो हम सूर्य उद्य तक एक दिन मांते हैं और हमारा जो 24 गंटे में घटी पल विपन इनका मापदंड से देखा जाता है तो घटी हमारी जो है 24 गंटे में 60 गंटी होती है 60 गंटी का एक दिन रात यानि सुर्य उद्य से लेके सुर्य उद्य तक 24 गंटे में 24 गंटा ब्राबर 60 गंटी और एक घटी के अंदर साथ पल होती है और यदि पल को विभाजित किया जाए 60 से तो एक विपल विपल यानि एक पल ब्राब एक साथ विपल ब्राबर एक घटी और साथ घटी ब्राबर 24 गंटे यानि एक दिन रात इस प्रकाल से ये समय को आपने झौना है धी पल विपल और यहां राशी अंशी राशी राशी राशր जानलेया अव आप जानते हैं अब पताया है जन्म समय जन्म-स्थान के बारे में घ्यात होना आवश्चक है हर शेत्र का सुर्य उदै का समय अलग होता है बिन होता है तो वहर देखा जाता है पंचाव से सुर्य उदै का समय आपको अगली वीडियो में बताएंगे कि सुर्योदे पंचाग से बड़े अराम से दिखा जाता है तो सुर्योदे से पंचाग से हम देख लेते हैं अब एक कालपनिक जातक की जो है कुंडली बनाते हैं कालपनिक समय लेते हैं हमने समय ले लिया ग्यारा बचकर तरेपन मिनट का समय लिया जो कि दिन का समय है अब यहां सुत्रों पर आते हैं है ये इस्च्टकाल तिस्ट गोलते हैं प्राथय सुर्य अधय से लेकर जह तक के जनौं तक का जो समय उसे इस्टकाल होते हैं उसे हम घटी पल गापल में विव्याजित करेंगे वैसे तो उगीरेजी का समय कहला है लेकिन हम अपनी कुंडली निर्मान के लिए घटी पल विपल में उसे परिवर्थित करते हैं तो वह विधी क्या है वह तीन सुत्र है यदी इश्ट्र का लुकर निकालने के तीन सुत्र है यदी जातर का जनम सूर्य उदे से समय को लेना है इसमें सुर्य उदे से दुपहर 12 बजकर 69 मिनट इसको याद कर लिजेगा और इसे कहीं नौट कर लिजे यदी जातर का जनम सुर्य उदे से 12 बजकर 69 मिनट का हो तो जनम समय है जो जनम का समय होगा जैसे हमने लिया 11 बजकर 13 मिनट और उसमें घटा देना हमने सुर्य उदे का समय पांच बजकर 50 मिनट का लिखा है हमें काल्पनिक समय का समय है जो शेत्रिय पंचांग से इसके अनुसार देखना है सवर्वय पंचांग के अनुसार हमने सुरुय का समय पांच बचास कर लिया इसको हमने जन समय में से सुर्वे उधाय का समय घटा दिया माइनस कर दिया तो यह परिणाम आया शे जीरो तीन शे बजकर जीरो तीन मिनट अब इसको हमने धाई गुना कर देना है क्यों करना है क्योंकि यदि हम 24 घंडे को गुना धाई से करेंगे तो साथ आएगा यह साठ जो आयगा मतलब हमारे साठ घटी के हिसाब से हमने समय को बनाना है तो हमने इसको धाय गुना किया धाय गुना करने के बाद जो उत्तर आया ऊश्याका oveны करती इसका जो छे दिन आया इसको ही सेम रख दिया और उसका 20 कर आधा छे का आधा तीन और तीन का आधा डेड़ एक से बड़ा दू यह आया तो हमने इस प्रकार से इसका योग मना लिया यह इस्थकार निकल करके आगया 15 घटी साथ पल और तीस विपल या क्योंकि पल का आधा जो है एक पल का आधा 30 विपल हुआ तो यहां तीस विपल आ गया गटी पल विपल में यह इस्थकार निकल के आगया यह इस्थकार पुर्जातक कर आगया यह पहली विदी से आया यह जातक का जनम इस हिसाब से हुआ है और दूसरा सुत्र यही जातक कर जनम तेरा बजे रेल्वेश के अंसार के बाद रात्री 12 बज़कर 69 मिनट यानि रात्री के रेलवे के अमसार यह दिका है तो 24 के बाद 0000 यह हमने लिखा 69 का हो तो उसमें क्या करना है हमने उसमें मतलब उस दोरान बीच में में एक बज़ से लेके रात्री एक बजने में में इक मिनट कम बारा बज़कर 69 मिनद का हो उस बीच में जो भी समय होगा उसमें हमने बारा जोड दिना उसमें जनम समय में 12 हमने बारह जोड़ने के बाद जो राशि आय Guinea कि उसमें से हैं जो दले काल हैं उसको सटा देना है लिटाने के बाद उसको घंडा आइगो नुट से इसके परकिर्द के और इसके बाद की-थी-श ьसर। तो उसमे में जलम समय में 24 झोड़ना था उसमें 24 जोड़ने के बाद उसमें से सूर्यां उद्य घटा देना और इस प्रकार से इस्थकाल निकल आएगा यह था इस्ट काल निकालने के विधी यदि आपको समझ में नहीं आया हो तो आप मुझे वर्सक करके मैसेज करते भी आप पूछ सकते हैं और सभी वीडियो को देखते जाएए और मेरी वीडियो को जहां तक हो सके लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और बैल आइकोन अवश्य प्रेस कीजिए ताकि आप तक जो भी वीडियो में अप्लोड करूँ जल्दी से दिल्दी पहुंच इसी के साथ आधिया दीजिए जय मात आदेए